अगर आप डाइट पर हैं और अपने लिए कोई हेल्दी ऑप्शन देख रहे हैं जिसे आप जब भी मन चाहे तब बना सकें और खा सकें तो एक ऐसी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इन्हें आप कभी भी बना सकते हैं, सुबह के टाइम में बना लीजिए या फिर शाम के लिए बना लीजिए, डिनर के लिए भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं और इससे पेट भी भर जाता है और मन भी नहीं भरता, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए जल्दी से हम ये रेसिपी शुरू करते हैं। इस रेसिपी के लिए सबसे पहले हमें चाहिए ओट्स। तो यहाँ पर मैं दो कटोरी ओट्स का इस्तेमाल कर रही हूँ, मैं सबके लिए ही बना रही हूँ, इसलिए आपके फैमिली में जितने मेंबर हैं या फिर आप अपने लिए बना रहे हैं उसके हिसाब से ही सारा सामान लीजिएगा। तो मैंने यहाँ दो कटोरी ओट्स लिए हैं और इन्हें भिगाने के लिए मैंने एक कटोरी दही का इस्तेमाल किया है। इन्हें अच्छे से मिक्स करके हम रख देंगे। सबसे पहले आपको यही काम करना है, इससे ओट्स सॉफ्ट हो जाएंगे। अब मैं इसके लिए थोड़ी सी सब्जियां चॉप करूँगी। तो यहाँ पर मैंने एक शिमला मिर्ची ले ली है जिसे मैंने एकदम बारीक चॉप किया है। इसके साथ आधी लाल वाली शिमला मिर्ची ली है जिसे मैंने एकदम बारीक चॉप किया है। और यहाँ पर हम बीन्स का भी इस्तेमाल करेंगे। तो थोड़े से बीन्स लिए हैं जिन्हें देखिए मैं एकदम बारीक चॉप कर रही हूँ। इसी तरह से सारी सब्जियाँ बारीक चॉप करके ही लेनी है। तो आप इन्हें एक प्लेट में साइड में रखते जाइएगा। एक टमाटर लिया है जिसके मैंने बीज निकाल दिए हैं और इसे भी फाइनली चॉप कर लेंगे हम। आपके घर में जो भी सब्जियां हैं आप उन्हें ले सकते हैं। इसमें आप मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, स्वीट कॉर्न्स ले सकते हैं, पनीर का इस्तेमाल कर सकते हैं और पत्ता गोभी, फूल गोभी, जो भी आपको मिले, आपके पास जो भी अवेलेबल है आप डाल दीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने आधी गाजर ली थी जिसे मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। चार हरी मिर्ची ली हैं जिन्हें मैंने रफली चॉप किया है, इस तरह से थोड़ा बड़ा बड़ा पीसेस। और एक ग्राइंडिंग जार ले लेंगे, इसमें सारी मिर्ची डाल दीजिए। एक छोटी चम्मच सौंफ, एक छोटी चम्मच धनिए के बीज, चार काली मिर्ची और दो चम्मच यहाँ पर मैंने छोटी वाली मूंगफली ली है। इन सारे मसाले को हम दरदरा सा पीस लेते हैं और इनका पेस्ट नहीं बनाना है, पाउडर भी नहीं रखना है। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इन्हें दरदरा सा पीस लिया है। इसी तरह से आपको तैयार करना है। इस मसाले से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हमारी टिक्की में। और यहाँ पर देखिए जो ओट्स हैं वो भी अच्छे से भीग चुके हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। अभी ये बहुत ज़्यादा टाइट है, लेकिन जब हम इसमें सब्जियाँ डालेंगे, नमक डालेंगे, तब ये थोड़े से गीले हो जाएंगे। तो जो मसाला हमने प्रिपेयर किया था सारा मसाला हम इसमें डाल देंगे। जितना तीखा स्पाइसी आपको बनाना है आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ पर जो भी सब्जियाँ हमने चॉप की थी सारी सब्जियाँ हम डाल देते हैं और सब्जियाँ जितने अच्छे से बारीक चॉप होंगी उनका टेस्ट और टेक्सचर उतना ही अच्छा आएगा। अब यहाँ पर एक केला लिया है मैंने जो कि बॉइल्ड था, तो मैं इसको अच्छे से कद्दूकस करके ही इसमें डाल रही हूँ, कोई भी बड़े टुकड़े नहीं रहना चाहिए।
आप इसकी जगह पर आलू प्याज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने इनमें से एक भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया है। तो आप कह सकते हैं ये चौमासा स्पेशल भी है, जो भी चौमासा के लिए अगर कुछ देख रहे हैं तो वो भी इसे बना सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने डाला है इसमें थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, अपने तीखे के अकॉर्डिंग डालिएगा, और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर। तो ये स्पाइसेस जो रेगुलर हैं वही इस्तेमाल करेंगे। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा आमचूर पाउडर, करीबन एक चौथाई चम्मच। एक चौथाई चम्मच डालेंगे गरम मसाला और एक चौथाई चम्मच डालेंगे हींग। ज़रूर से इन सारी चीज़ों को ऐड कीजिएगा। और अब सब्जियाँ हमने इसमें डाल दी हैं, अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है। तो सबसे पहले हम सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं Oats के साथ में। यहाँ पर थोड़ी राखी बंधी हुई है मेरे हाथ में, तो वो परेशान कर रही थी, तो इस वजह से साइड किया। और यहाँ देखिए अच्छे से मैंने इनको मिक्स कर लिया है। बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाएंगे। अभी जितना आपको टाइट लग रहा है ये उतना अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं, क्योंकि सब्जियाँ अपना मॉइस्चर छोड़ देती हैं। तो इन्हें मैंने ढक कर रख दिया है दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हरी चटनी। हरी चटनी ऑप्शनल है वैसे तो, लेकिन अगर डालेंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और अब मैंने इसमें नमक डाल दिया है। इसके साथ ही हम सारी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। सब्जियों में अच्छे से बाइंडिंग आ जाती है, इस वजह से पहले आप इनको थोड़ी देर के लिए मिक्स करके रख दीजिएगा, फिर इसमें बाकी की चीज़ें ऐड कीजिएगा। तो ये देखिए मैंने अच्छे से ये मिक्सचर रेडी कर लिया है टिक्की के लिए। और इसे आपको ज़्यादा पतला नहीं करना है, जैसा टेक्सचर मेरा है बिल्कुल वैसे ही आपको बनाकर तैयार करना है। ये जो टिक्की है खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। आप इसे नाश्ते में बनाइएगा, शाम को बनाइएगा, डिनर के लिए भी आप बना सकते हैं, कभी भी बनाइए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए एक टिक्की मैंने बनाकर आपको दिखाई है। इसी तरह से आपको बनानी है। कोई भी आकार में आप इन्हें बना सकते हैं, लेकिन ये जो राउंड शेप होता है इजी रहता है, जल्दी बन जाता है और देखने में भी अच्छा लगता है। तो चम्मच की मदद से आप इस तरह से इनके छोटी-छोटी टिक्की बनाकर तैयार कर लीजिए। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरह से मैं बहुत सारी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। ये देखिए मैंने सारी प्लेट्स, मैंने ये तीन प्लेट्स में टिक्की बनाकर तैयार कर ली है। और जो भी टिक्की आपको फ्राई करनी है एक प्लेट निकाल लीजिए, बाकी की प्लेट्स आप फ्रिज में रख सकते हैं। एक या दो दिन तक इन्हें रखिएगा, जब भी कोई गेस्ट आए आप उन्हें तुरंत फ्राई करके दे सकते हैं। और अगर आपके घर में कोई पार्टी है तो पहले से आप इन्हें बनाकर रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन रख दिया है गैस पर और इसमें टू टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। ऑयल को चारों तरफ फैला देंगे और हल्का सा गर्म होने देंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाता है ये जो टिक्कियाँ हमने बनाई हैं एक एक करके इसमें डाल देंगे।
एक बार में पैन में जितनी टिक्की आती है उतनी ही आपको डालनी है, बहुत ज़्यादा नहीं भरना है। जब ये एक टिक, जब टिक्की अच्छे से एक साइड से सिक जाएगी तब इसे पलट दीजिएगा। बहुत ही आसानी से ये पलट सकते हैं हम, बिल्कुल भी बिखरती नहीं है क्योंकि इसमें हमने केला डाला है, बाइंडिंग बहुत ही अच्छी आ जाती है और जो Oats थे वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए थे। और इस तरह से मैंने टू टेबल स्पून ऑयल डालकर इनको फ्राई किया है, सेलो फ्राई। आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप सेलो फ्राई ही करें या फिर हल्का फुल्का ऑयल लगाकर इन्हें फ्राई करें, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और बहुत ही अच्छे से ये दोनों साइड से क्रिस्पी हो जाती हैं। तो ये देखिए एक बैच मैंने तैयार कर लिया है, अच्छे से ये फ्राई हो चुकी हैं दोनों साइड से। ये देखिए टिक्की खाने के लिए एकदम तैयार हो चुकी है, बहुत ज़्यादा गर्मा गर्म है। और इसी तरह से मैंने सेकंड बैच भी अपना तैयार कर लिया है। बस आराम से अब बैठकर खाना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा tasty लगती है और मेरा तो आ, मतलब बहुत ज़्यादा फेवरेट है मेरी, बहुत ही अच्छी लगती है। तो ये लीजिए हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट डाला है, दिखने में भी अच्छा लगता है, साथ ही खाने में भी अच्छा लगता है। और इसे हरी चटनी के साथ या फिर टमाटो केचप के साथ आप सर्व कर सकते हैं। हरी चटनी के साथ ज़्यादा अच्छी लगती है। मैं आपको एक तोड़कर भी दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, कोई भी इनको बहुत ही आराम से खा सकते हैं। और बहुत ज़्यादा गर्म भी है ये, तो वो इसको रख देते हैं। तो मैंने आपको इसका टेक्सचर भी दिखाया, आपको बनाने का तरीका भी दिखाया। कब आप ये बनाने वाले हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।